Hello friends, husband wife के डिस्प्यूट के बाद जब मैटर कोर्ट कचहरी में जाता है और मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स उनके अंदर अराइज होते हैं तो Criminal Cases के अंदर अब फॉल्स केसेस को जुडिशियली एक्नॉलेज किया गया है। यानी इस बात से इनकार नहीं किया गया है कि कुछ फीमेल्स ऐसी होती हैं जो फॉल्स केसेस लगाने के बाद ससुराल पक्ष को परेशान करती हैं और अपना अल्टर मोटिव अचीव करने की कोशिश करती हैं। तो चूंकि जुडिशरी ने आपको बैलेंस करने का प्रयास किया है और फॉल्स केसेस से बचने के लिए बहुत सारे उपाय आपको दिए हैं। आज की वीडियो देखने के बाद यदि आप ऐसे फॉल्स Matrimonial Cases से परेशान हैं तो आपको राहत की सांस मिलेगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Suhail Shah advocate from Century Law Firm Delhi और आज आपको वो उपाय बताने आया हूं जिससे आप फॉल्स Matrimonial Cases से बच सकते हैं। दोस्तों, Matrimonial Cases का अर्थ होता है पति और पत्नी के बीच में जो भी विवाद होता है और उनके बीच में जो भी केसेस उस विवाद से उत्पन्न होते हैं उनको हम Matrimonial Cases के नाम से जानते हैं। अब बहुत सारी फीमेल्स या मैरिड वुमेन्स ऐसी होती हैं जो अपने law, जो law उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, शील्ड करने के लिए या उनको ये अधिकार दिया था ताकि वो दहेज से बच सकें या दहेज की प्रताड़ना से बच सकें, उसको मिसयूज कर कर अपने ससुराल वालों पर गलत झूठे एलिगेशंस लगाते हैं और कोशिश करते हैं कि उनको मैं अब कोर्ट कचहरी के चक्कर खिलाऊंगा। एक लंबे प्रयास के बाद माननीय उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट के थ्रू चीजों को एक्नॉलेज किया और बहुत सारी रेमेडीज ससुराल पक्ष को भी दी है। आज मैं उन्हीं रेमेडीज की बात करता हूं। दोस्तों, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Criminal Cases की। जो सिविल रेमेडीज है, चाहे वो गार्जियनशिप पिटिशंस हो या और सिविल रेमेडीज है, उसकी मैं बात के लिए अलग वीडियो सेपरेटली आपको देखने के लिए जल्दी मिलेगी। आज हम बात करेंगे Matrimonial Cases में Criminal Cases के। कौन कौन से Criminal Cases होते हैं जो एक मैरिड वुमेन यानी एक बहू या एक पत्नी आपके विरुद्ध या आपके रिश्तेदार के विरुद्ध डाल सकती है। दोस्तों, सबसे पहले अगर बात करूं तो सीआरपीसी में प्रोविजन है 125, 125 सीआरपीसी, जिसको आम भाषा में या हिंदी भाषी अदालतों में हम लोग हर्जे खर्चे का केस बोलते हैं, यानी जहां पर आपको वाइफ को मेंटेनेंस मांगने का अधिकार होता है। और सेक्शन 125 सीआरपीसी के अंदर दो ये प्रोविजन सीआरपीसी का है, पर इसको सिविल केस की तरह ट्रीट किया जाता है और आपकी आमदनी, आपकी लायबिलिटी देखते हुए और आपके रिलेशन अगर एडमिट है तो सिविल केस की तरह ट्रीट होगा। सीआरपीसी का प्रोविजन है तो क्रिमिनल समझ से इसको डरना नहीं है, क्योंकि इसके अंदर अरेस्टिंग और पुलिस की चीजें नहीं होती है। ये केस आपके जवाब देने का मौका मिलेगा और अपने गुण दोष के आधार पर, अपनी मेरिट के आधार पर डिसाइड होगा। अब दूसरी दोस्तों उन केसेस की बात करते हैं जिन केसों में अमूमन पुलिस इन्वॉल्व होती है या आपके खिलाफ बहुत ज़्यादा कोर्सिव एक्शन लिया जाता है, यानी आपके खिलाफ बहुत भयंकर परिणाम बहुत बार सामने आता है और आप ही के खिलाफ नहीं बल्कि आपके परिवार के खिलाफ भी सामने आता है। दोस्तों इसी में एक होता है FIR Case, जिसके अंदर आपके विरुद्ध 498A यानी क्रुएलिटी की एक FIR आपके खिलाफ या आपके परिवार के खिलाफ या आपके रिलेटिव के खिलाफ दर्ज हो जाती है। और साथ साथ यदि ऐसे भी एलिगेशंस होते हैं कि आपने ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया है, यानी आपने उसके द्वारा लाए गए सामान को अपने कस्टडी में रखने के बाद उसको वापस नहीं किया है, तो ऐसी स्थिति में आप पर एक सेक्शन और 406 IPC का लग जाता है। और चूंकि अमूमन ऐसे केसेस में एक से ज्यादा लोग होते हैं और उन पर यह एलिगेशंस लगा दिया जाता है कि उन्होंने एक राय मशवरा होकर ये काम किया है, तो ऐसी स्थिति में सेक्शन 34 भी अट्रैक्ट कर दिया जाता है और एक FIR मैक्सिमम केसेस में 498A और 406 और 34 IPC की FIR हो जाती है। दोस्तों अगर मैं पहले की बात करूं तो ऐसी FIR में अरेस्टिंग हो जाया करती थी और अरेस्टिंग होने के बाद एक भयानक दौर से और मेंटल ट्रॉमा से एक हस्बैंड के परिवार को गुजरना होता था, क्योंकि बेइज्जती और समाज में अपनी बेइज्जती का डर लेकर अरेस्टिंग होना एक बड़ा विषय और बेइज्जती का विषय बन गया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स ने, जो वेरियस हाई कोर्ट्स ने इस बात को एक्नॉलेज किया और एक्नॉलेज करने के बाद बहुत सारी रेमेडीज दी है। हाई कोर्ट ने ये बात मानते हुए कि अगर ऐसे मामलों में हीट ऑफ मोमेंट में कोई कंप्लेंट कर ली जाती है और FIR दर्ज कर दी जाती है तो ऐसी स्थिति में जो सेटलमेंट के चांसेस हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। यानी अगर हस्बैंड एक बार जेल चला गया तो अगर उनके बीच में सेटलमेंट के चांसेस हैं तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने ये बात को एक्नॉलेज किया है कि हाँ, ऐसा कोर्सिव एक्शन लेने के बाद उनके बीच में यदि सेटलमेंट की कोई गुंजाइश रही भी होगी तो वो ख़त्म हो जाती है। और साथ साथ यदि हस्बैंड के परिवार वालों के खिलाफ झूठे एलिगेशंस लगाए जाते हैं और ऐसे एलिगेशंस में उन पे कोर्सिव एक्शन ले लिया जाता है तो ऐसी स्थिति में उनके बीच में सेटलमेंट की संभावनाएं बिल्कुल जीरो हो जाती है और चीज़ें और शोर, रिश्ते और खट्टे और दरार उनके बीच में गहरी हो जाती है। तो इन्हीं चीज़ों को देखते हुए high court, Delhi high court और फिर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारी जजमेंट इस बारे में दी है। आज उनमें से मैं कुछ ऐसी जजमेंट बताऊंगा जो शायद आपके काम आएगी और वो Judgements सभी स्टेट्स पर मान्य हैं। जब मैं सुप्रीम कोर्ट की बात करूंगा तो पूरी भारत पर वो Judgements मान्य है। इसमें सबसे पहले मैं बात करता हूं Arnesh Kumar versus state of Bihar. दोस्तों इसमें 498A case के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने वेरियस गाइडलाइंस दी है और यही नहीं, बाद में इसका डिसीजन देते हुए ये भी कहा कि जो भी अरेस्टिंग वाली पावर अरेस्टिंग वाली पावर जब किसी आईओ के पास होती है तो वही दिखाया है कि वो लिबर्टी और अरेस्टिंग पावर के बीच में कैसे बैलेंस करेंगे। उस जजमेंट में साफ कहा गया है कि टू वीक्स के अंदर वो मजिस्ट्रेट को इस बात के लिए इन्फॉर्म करेंगे कि उन्होंने 41 ए का नोटिस दिया है या नहीं दिया है, या अरेस्टिंग कर रहे हैं या अरेस्टिंग नहीं कर रहे हैं। इस बात की टू वीक्स के अंदर आपको इन्फॉर्म कंसर्न मजिस्ट्रेट को करना पड़ेगा। साथ साथ ये भी उस जजमेंट के अंदर कहा गया है कि जो राइट एक एक्यूज के पास होता है कि वो 24 आवर्स के अंदर किसी नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के पास उसको पेश किया जाएगा, तो ऐसी स्थिति में उस वक्त यदि डिटेंशन को मजिस्ट्रेट एक्सटेंड कर रहे हैं, यानी उनको जुडिशियल कस्टडी में भेज रहे हैं, तो magistrate has to write in detail, उसको इस बात का रीजन देना होगा कि what are the reasons कि वो जुडिशियल कस्टडी में उसको भेज रहे हैं, यानी एक रूटीन मैनर नहीं होगा। साथ साथ ये भी कहा गया है एपेक्स कोर्ट ने कि जो जजमेंट आएगी वहां पर जो आउट स्टेशन हस्बैंड्स होते हैं, यानी वो हस्बैंड जो बाहर रहते हैं, ऐसी स्थिति में उनको रेड कॉर्नर नोटिस और उनका पासपोर्ट इंपाउंड करना ये एक रूटीन नहीं होगा पुलिस का, क्योंकि अमूमन रूटीन तौर पर ऐसे एक्यूज का पुलिस पासपोर्ट को इंपाउंड यानी जब्त कर लिया करते थे या उनको रेड कॉर्नर नोटिस जारी कर देते थे। और यही नहीं, इसमें आगे जाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि ये जो गाइडेंस दी गई है, यदि इसका अनुपालन नहीं होता तो वो मजिस्ट्रेट के खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग को कंसर्न हाई कोर्ट में इनिशिएट किया जा सकता है। यानी जिस हाई कोर्ट के क्षेत्र में पीड़ित व्यक्ति रहता है वो हाई कोर्ट जाकर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स स्टार्ट कर सकते हैं। साथ साथ ऐसे ऑफिशियल्स के खिलाफ न केवल डिपार्टमेंटल एक्शन होगा बल्कि ऐसे ऑफिशियल्स कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के दोषी भी होंगे और ये contempt proceeding concern territorial high court के जुडिशन में फाइल की जा सकती है। दोस्तों, इससे आगे बढ़ते हुए सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में Rajesh Sharma versus state of Uttar Pradesh के अंदर और फर्दर गाइडलाइंस को दिया और फर्दर गाइडलाइंस को कहते हुए कहा कि हर स्टेट के अंदर, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर डीएलएसए द्वारा एक कमेटी बैठाई जाएगी। एक कमेटी होगी जिसको Delhi के अंदर हम सी ए डब्ल्यू सेल बोल देते हैं, या डीएलएसए द्वारा कोई भी कमेटी बिठाई जाएगी कि ऐसी कंप्लेंट यदि किसी मजिस्ट्रेट को मिलती है या किसी पुलिस ऑफिसर्स को मिलती है जो मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स को शो करती है, जहां पर एवरमेंट और एलिगेशंस 498A के होते हैं, तो ऐसी स्थिति में ऐसे कंप्लेंट को वो इन्हीं कमेटी को फॉरवर्ड कर देंगे। ये कमेटी दोनों पक्षों को बुलाकर उन पक्षों का सुनकर उनका निस्तारण या उनका फैसला कराने का प्रयास करते हैं या उनका रिकाउंसिल करने का प्रयास करेंगे। यानी इंस्टेंट एफआईआर उसमें दर्ज नहीं होती, क्योंकि हीट ऑफ मोमेंट के अंदर बहुत बार एफआईआर या कंप्लेंट कर दी जाती है और झूठी कंप्लेंट पर भी पति को या परिवार वालों को अरेस्ट कर लिया जाता है। तो ऐसे में चीजें अच्छी की तरफ ना बढ़कर गलत की तरफ बढ़ जाती हैं और पति पत्नी के बीच का संबंध और दूरी और बढ़ जाती है। तो ऐसे में इन कमेटी की जिम्मेदारी होगी कि वो हर प्रोसीडिंग्स पर इनको बुलाए, डेट वाइज उनको बुलाए और उनको पक्ष सुनने के बाद उनको रिकॉन्सिल करने का प्रयास करे। और यदि जो भी अपनी रिपोर्ट वो बनाएंगे उस रिपोर्ट को वो फिर अपनी रिकमेंडेशन के साथ एफआईआर के लिए भेज सकते हैं। यदि लगता है कि नहीं, इन दोनों के बीच के अंदर आ, कोई चीज़ें सुलह की तरफ नहीं जा रही हैं, ये सुलह नहीं, सुलहनामा नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में वो अपनी रिपोर्ट को भेज देते हैं। हालांकि ये रिपोर्ट को जो पुलिस ऑफिशियल्स हैं वो अपनी इन्वेस्टिगेशन में यूज़ कर सकता है, लेकिन ऐसे कमेटी मेंबर्स को क्रिमिनल प्रोसीडिंग में ट्रायल के दौरान नहीं बुलाया जाएगा। और साथ साथ दोस्तों आगे और रिलीफ देते हुए पति को ये तक कहा है कि यदि कोई डिस्प्यूटेड स्त्रीधन आर्टिकल्स है, यानी बहुत बार जब 406 के अवेयरमेंट या एलिगेशंस होते हैं, जब ये एलिगेशंस कहा जाता है कि मेरे पति या मेरे ससुराल पक्ष के एक्स वाई जेड लोगों ने ये सामान अपने कस्टडी में रख रखा है और मेरे मांगने के बाद ये इतना ज्वेलरी अमाउंट, अमूमन जो एलिगेशंस होते हैं वो ज्वेलरी के होते हैं, इतनी ज्वेलरी अपने कस्टडी में ले रखी है और मेरे मांगने के बाद भी वो मेरी ज्वेलरी को वापस नहीं कर रहे हैं, और 406 के एलिगेशंस को अवेयर करते हैं, बताते हैं कि इसमें 406 के ये एलिगेशंस हैं। और यदि ऐसी स्थिति में जो पति पक्ष है यानी जो ससुराल पक्ष है वो एक पर्टिकुलर अमाउंट को एक्सेप्ट करके वापस कर देता है और बाकी आइटम डिस्प्यूटेड होते हैं, यानी बाकी आइटम्स को वो कह देते हैं कि ये आइटम हमारे पास है ही नहीं, लड़की ने एक्सेस कर कर ज्यादा कर कर ये अमाउंट बताया है और ये आर्टिकल या ये अपने साथ ही लेकर चली गई थी, ये आर्टिकल हमारे पास है ही नहीं, तो ऐसे आर्टिकल को हम डिस्प्यूटेड आर्टिकल बोलते हैं। और ऐसी रिकवरी ऑफ आर्टिकल्स, अगर पुलिस ऑफिशियल ऐसी रिकवरी करने के लिए किसी बंदे की कस्टडी को सीक करता है तो इसी जजमेंट में कहा गया है कि मियर यानी मात्र या सोनली सिर्फ recovery of disputed article shall not be the ground of custody, यानी कस्टडी लेने का ये ग्राउंड नहीं होगा, यानी सिर्फ रिकवरी कराने के लिए आपको कस्टडी में नहीं लिया जाएगा। आम भाषा, आपकी भाषा में बात करूं तो आपको अरेस्ट नहीं किया जाएगा, आपको या तो इकतालीस ए के नोटिस पर छोड़ दिया जाएगा जहां आपको इन्वेस्टिगेशन में कोऑपरेट करने के लिए हिदायतें होती हैं, डायरेक्शंस होती हैं, या आप एंटिसिपेटरी बेल को सीक कर सकते हैं। यही साथ साथ ये भी कहा गया है कि जब ट्रायल चलेगा तो ट्रायल के दौरान अगर आउट स्टेशन फैमिली है तो इसमें कोर्ट को यह भी कहा है कि वो उनकी एग्जम्पशंस एप्लीकेशंस को स्वीकार कर लेंगी और कर लेनी चाहिए। यहां तक उनको सजेशन दिया है कि उनकी एग्जम्पशन एप्लीकेशंस को यानी उनकी हाजिरी माफी को स्वीकार कर लेना चाहिए। यानी अमूमन ऐसा होता है कि आउट स्टेशन फैमिली को हरास करने के लिए कोर्ट में बुलाया जाता है, हरास किया जाता है, तो ऐसी फैमिलीज को एग्जेम्प्ट, उनकी जो पर्सनल अपीयरेंस है यानी उनकी जो व्यक्तिगत हाजिरी कोर्ट के अंदर है उसको माफ़ कर देना चाहिए कोर्ट को और उन पर पर्सनली फोर्स नहीं करना चाहिए कि ये ज़रूर मेरी कोर्ट में हर तारीख पर हाजिर हो। तो दोस्तों, इससे क्रिमिनल और फॉल्स केसेस में पति पक्ष को काफ़ी रिलीफ मिला है और फॉल्स प्रोसीडिंग से किसी हद तक वो उन्होंने, क्योंकि अमूमन क्या होता है कि पत्नी या जिसने झूठे एलिगेशंस आप पर लगाए हैं उसकी ये भड़ास होती है कि मैं पूरी फैमिलीज को कोर्ट में बुलाऊंगी, पूरी फैमिलीज को कोर्ट में बुलाकर मैं कोर्ट के चक्कर खिलाऊंगी, और ऐसे में उसे आत्मीय सुख मिलने का वो दावा करती हैं कि मुझे एक आत्मीय सुख मिलता है कि मैं अपनी फैमिली, अपने ससुराल पक्ष को कोर्ट में बुला रही हूँ, उनको परेशान कर रही हूँ। तो इन सबको देखते हुए ये सुप्रीम कोर्ट ने Rajesh Sharma versus state of Uttar Pradesh में ये गाइडलाइंस दी है। और 2008 में ही Delhi हाई कोर्ट की अगर मैं बात करूं तो Delhi हाई कोर्ट ने चंद्रभान वर्सेस स्टेट में गाइडलाइंस दी थी कि 498 की एफआईआर, हालांकि बेल एप्लीकेशन को डिसाइड करते हुए ये उन्होंने गाइडलाइंस दी थी कि जब 498A की कोई एफआईआर अगर दर्ज भी होगी तो वो दर्ज इस डीसीपी एसीपी के अप्रूवल के बाद ही वो दर्ज की जाएगी। साथ साथ अगर अरेस्टिंग भी की जाएगी तो ऐसी अरेस्टिंग भी एसीपी डीसीपी की अप्रूवल के बाद ही उनकी अरेस्टिंग की जाएगी। विदाउट उनके अप्रूवल के कोई भी आईओ ऐसे मुकदमे में यानी 498A के मुकदमों में दर्ज नहीं किए जाएंगे। राजेश शर्मा में मैं एक बात बता दूं, जितनी भी गाइडलाइंस मैंने बताई हैं सुप्रीम कोर्ट ने यह साफ किया है कि ऐसे ऑफेंसेस जहां पर इंजरी टेंजिबल हो, यानी जहां पर इंजरी दिखाई दे रही हो, किसी का सर फटा हो, किसी के चोट लगी हो, तो ऐसी स्थिति को वो कमेटी के पास रेफर नहीं करेंगे। ऐसे में तो तुरंत उनको एफआईआर करने के निर्देश हैं कि वो तुरंत एफआईआर दर्ज कर लेंगे। जहां विजिबल चोट है, टेंजिबल इंजरीज हैं, तो वहां पर ये गाइडलाइंस लागू नहीं होंगी। ये बात उन्होंने स्पष्ट की है कि ऐसी स्थिति में ये पर गाइडलाइंस लागू नहीं होंगी। उसमें अपने डिस्क्रिप्शन से अपनी इंक्वायरीज पे पुलिस काम करने के लिए स्वतंत्र है, उस पर कोई बाउंडेशन कोई नहीं है। दोस्तों, ये हुई 498A की एफआईआर वाले केसेस जिसके अंदर ये रेमेडीज कम से कम फैमिलीज को रिलीफ देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट के बाद आपको यानी एक पति पक्ष को एक रिलीफ दिया है। वहीं साथ साथ अदर क्रिमिनल प्रोसीडिंग की बात करूं तो अक्सर फीमेल Domestic Violence की कंप्लेंट आपके खिलाफ फाइल करती है। Protection of women from domestic violence act 2005 में वो अपनी कंप्लेंट को अप्रोप्रिएट ज्यूरिडिक्शन में फाइल करती है। वो आपको या आपके परिवार को उसमें पार्टी बनाती है और बहुत बार बहुत झूठे एलिगेशंस आपके परिवार वाले पे लगा दिए जाते हैं। अब ऐसे एलिगेशन से बचने के लिए आप पर क्या-क्या उपाय हैं? दोस्तों, सबसे पहले यदि आपको कोई समन रिसीव होता है और आपको लगता है ये प्राइमा फेसिया ही केस गलत है, झूठा है, आपके एक्स वाई जेड परिवार के मेंबर को पार्टी बनाया है जो कभी डोमेस्टिक रिलेशन में रहे ही नहीं, डोमेस्टिक रिलेशन मतलब जॉइंट फैमिली में रहे ही नहीं जी उस फीमेल के साथ, तो ऐसी स्थिति में आप उस समनिंग ऑर्डर को चैलेंज कर सकते हैं और ऐसे समन के खिलाफ अपील फाइल कर कर वो समन को आप क्वैश करा सकते हैं, खत्म करा सकते हैं। साथ साथ यदि पूरी कंप्लेंट, जो पूरा कंप्लेंट दाखिल किया गया है, उस कंप्लेंट में किसी पर्टिकुलर पर्सन के खिलाफ कोई पर्टिकुलर एलिगेशंस नहीं लगाए गए हैं, तो ऐसे पर्टिकुलर पर्सन के नाम को डिलीट करने के लिए आप कंसर्न कोर्ट के अंदर ही एप्लीकेशन लगाकर उस पर्टिकुलर पर्सन को उस केस से आप उसका नाम निकलवा सकते हैं। और ऐसी एवरमेंट अगर अभी आप नोटिस करते हो तो वो आप उसे यूज कर कर ऐसे फॉल्स केसेस से बच सकते हैं। साथ साथ यदि पूरी कंप्लेंट ही आपको बंडल ऑफ फॉल्स लगता है और लगता है कि बिल्कुल सौ फीसद झूठी है और आपके पास ऐसे सबूत एलिगेशंस हैं, हालांकि ये मैटर ऑफ ट्रायल है, लेकिन अगर प्राइमा फेसिया ही केस नहीं बनता तो आप ऑनरेबल हाई कोर्ट में जाकर एंटायर कंप्लेंट को ही क्वैश करा सकते हैं, खत्म करा सकते हैं। साथ साथ ऐसे क्रिमिनल केसेस और जितने भी मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स हैं, यदि इन मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स में कोई सेटलमेंट होता है तो ऐसा सेटलमेंट के बाद, हालांकि 498A non compoundable offence है, पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जजमेंट में ये कहा है कि ऐसे ऑफेंसेस को मजिस्ट्रेट रिकॉर्ड करने के बाद क्लोज कर सकता है। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो जानने के बाद आपने राहत की सांस ली होगी और आप पे यदि फॉल्स केसेस बनता है या कोई फॉल्स केसेस डालता है तो उससे बचने के लिए आपके पास क्या-क्या रेमेडी, क्या-क्या उपाय हैं, या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने या ऑनरेबल हाई कोर्ट ने क्या-क्या जजमेंट देकर आपको क्या-क्या रिलीफ दी है, इसकी जानकारी आपको हुई होगी। तो ये जानकारी और तक पहुंचाने के लिए भी इस वीडियो को शेयर कीजिए और साथ-साथ इसको लाइक कीजिए। धन्यवाद।